कम्पनी ने यहां पर साफ कह दिया है कि 5000 mh की बैटरी है लेकिन फास्ट चार्जिंग का कोई भी सपोर्ट इसमें आपको नहीं दे रखा है लेकिन यहां पर मुझे लगता है कि अगर रिफरेश रेट थोड़ा सा 90 हट्स का हो जाता तो मज़ा आ जाती कम्प्रोमाइस नहीं किया गया है यानि की कैमरे के मामले में आप इसे थोड़ा सा ले सकते हैं अगर वहीं दोस्तों इसका एक कॉम्पर्टीटर है जो कि हैं मोटो रोला में ध्यांदी देखा मोटो जो की थोड़ा सा आपको सोचना होगा इस पोन को लेने से पहने आज की इस वीडियो में आप हमारे सामने देख रहे हैं Samsung Galaxy A04E जो की एक ऐसा बज़ट रेंज स्मार्ट फोन है Samsung की तरफ से जिसकी कीमत लगबग 10,000 के आसपास की रहती है लेकिन इसमें फीचर्स आपको जो देखने को मिलने वाले हैं वो काफी ठीक ठाक देखने को मिलने वाले हैं तो आखिर ये फोन क्यों खास हो जाता है फोन के मामले में अगर आपका बजट थोड़ा सा कम है और आप एक ऐसा स्मार्ट फोन चाहते हैं जहां पर फीचर्स आपको ऐसे मिल जाएं जिसमें कि आप हलकी फुलकी गेविंग भी कर सकें फोटाग्रफी भी कर सकें तो Samsung आप पूरी एक-एक फोन की डिटेल्स को और ये फोन मेरे को मिला है DKG मोबाइल की तरह से तो अगर आप परचेस करना चाहते हैं तो उनकी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे चलिए ओपन करते हैं इस बॉक्स को तो दोस्तों ये देख रह तो सबसे पहले तो ये आपको एक छोड़ा सा सेक्शन मिल जाता है बात अगर हम इस सेक्शन की करते हैं तो काफी पतला सा है तो एक बात तो क्लियर हो ही गई है कि केस कवर नहीं रहेगा चोटी सी सिम एजिक्टर पिन रहती है और साथ में ये आपको कुछ बहुत सा पेप चार्जर देखने को मिल जाता है और ये चार्जर आपका रहता है 5V 1.55A की आउटपुट रेटिंग के साथ यानि कि एक तरीके का स्टैंडर चार्जर है फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट इसमें आपको देखने को नहीं मिला है लेकिन आपको फोन में 5000 mH की बैटरी साथ ही आपको ये एक Type-C केबल देखने को मिल जाती है जो कि एक और भी अच्छी बात रहेगी कि कोई एक बजट रेंज फोन है और ऐसे में आपको एक Type-C का सपोर्ट मिल गया है ये पॉइंट यहाँ पर कई न कई थोड़ा सा काबले तारीफ रहती है तो ये सारी इंचस का PLS LCD पैनल दे रखा होता है ओवराल डिस्प्ले की बात करे जाए तो HD प्लस के रेजलूशन के साथ आती है 270 पिक्सल पर इंचस की पिक्सल डेंस्टी है तो ठीक ठाक आपकी रहती है लेकिन मुझे ऐसा लगता है इसकी प्राइस रिंज को देखते हुए ये डिस् screen to body ratio होता है वो आपका 81.8% का रहता है उपर की तरह आपको चोटी सी water drop notch देखने को मिल जाएगी जहाँ पर आपका 5 megapixel का selfie camera रहता है और side की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको volume rockers के साथ साथ आपको ये एक चोटी सी power की दे रखी होती है दू आपको चीजे दे रखी होती है जानी पहचानी सी जहाँ पर आपको audio jack मिल गया है जो कि एक बहुत अच्छी बात है साथी साथ एक mic देखने को मिल जाता है और speakers देखने को मिल जाते है फ्रेम यहाँ पर आपका प्लास्टिक फ्रेम रहेगा जिससे कि आप देख सकते हैं overall ठिक ठाक लग रहा है लेकिन थोड़ा से आपको bulky feel हो सकता है और 5000 mh की battery के साथ यह phone आता है तो थोड़ा सा इसका वजन भी जादा होता है बैक की बात करते हैं तो बैक आपका plastic का बना हुआ दे रखा होता है काफी आपका high gloss यह देखने में लग रहा है और आपको हलका सा texture यह देखने में लगेगा बट यहां पर texture नहीं है पूरा आपको एकदम plane दे रखा होता है बस हलकी सी designs आप देख सकते हैं हलके हलकी lining आपको देखने को मिल जाएगी decent इसका back रहता है मुझे लगता है कि जो लोग simple phone पसंद करते हैं उन्हें काफी interesting लगेगा और इसमें आप में है यह color options देखने को मिल जाते हैं आप दोस्तों चलना होगा इक बर इसके camera के बारे में बात कर लेते हैं camera यहां पर आपको 13 megapixel के wide angle lenses और 2 megapixel का depth sensor देखने को मिल जाता है इससे अब 1080pixel की video 30 fps पर record कर सकते हैं वड़ा पर चलना होगा एक फोन के अंदर जाकर बात करन करते हैं तो 1 UI 4.1 पर काम करता है Android वर्जन आपको 12 देखने को मिल जाएगा जो कि एक updated चीज रहेगी साथ ही अगर आप देखेंगे यहां पर जाकर इसके variants के बारे में तो यह phone आपको काफी सरे variants ओफर करता है तीन बदिस चार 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 तो वो सारी options आपको देखने को मिल जाते हैं यानि कि लगबग सारे 9000 उपए से लेकर 15000 उपए तक की range में इसके variants देखने को मिल जाते हैं और एक चीज मैं यहां पर थोड़ा से नोटिस करूँगा कि यहां पर आपको fingerprint sensor नहीं दे रखा होता है जो कि एक थोड़ा सा गौ प्रश processor ही दिया गया है entry level processor आप इसे मान के चल सकते हैं लेकिन आप इसमें halki full की gaming कर सकते हैं बहुत जादा आप gaming नहीं कर पाएंगे और अगर आप इसमें gaming करना चाहते हैं तो फिर आपको 464 या फिर 4128 का ही variant लेना चाहिए यह भी मेरी सला रहेगी वहीं अगर हम जाक ठाक देखने में नजर आएगी यहां पर camera भले ही 13 megapixel का रहता है लेकिन इसके बावजूद भी अगर आप देखेंगे तो काफी अच्छी depth maintain करता है शापनस बहुत अच्छी maintain कर पाता है यह camera colors वगएर आपको ठिक ठाक नजर आएंगे बहुत ज़दा आपको saturation नहीं नजर आएगा लेकिन इसके बावजूद भी color आपके average average type रहेंगे मैं यहां पर बहुत ज़दा तारीफ इसके colors की नहीं करना चाहता हूँ और वहीं अगर आप देखेंगे शापनस की इसके selfie camera में तो वो भी आपको ठिक ठाक देखने को मिल जाती है अभी आप इससे कुछ और भी picture sample वगएरा देख रहे होंगे तो comment करके बताएगा कि आपको overall इसकी camera performance कैसी रहती है हालाकि इसके camera में ज़्यादा options देखने को तो नहीं मिले हैं लेकिन अगर आप normal average photography करना चाहते हैं तो उसके लिए ये काफी बहतर रहेगा तो अभी देखना होगा एक बर इसके face lock को क्योंकि fingerprint scanner तो उसमें दे नहीं रखा होता है और जैसे ही आप on कराकर सामने की तरफ लाते हैं काफी delay ले रहा है जिसके बाद सोचने और समझने के बाद ही ये phone आपका open करता है जिससे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे एक आपको अच्छा खासा टाइम देखने को मिल जाएगा इसके lock को open होने में यानि कि यहाँ पर fingerprint scanner missing है face lock है लेकिन वो भी उतना fast नहीं है यानि कि एक तरीके से आप कह सकते हैं कि सामसन ने यहाँ पर cost cutting करने की पूरी कोशिश की है अब लिए review के अंदर बात करते हैं कि ये phone आखिर आपको क्यों लेना चाहिए या क्यों नहीं लेना चाहिए तो finally दोस्तों आपने इसकी unboxing को देख लिया आप बात करते हैं final review के अंदर कम शब्दों में कि आखिर ये phone आपको क्यों लेना चाहिए pricing की बात करते हैं तो 10,000 रुप प्लस का resolution कम ही देखने को मिलता है लेकिन यहाँ पर मुझे लगता है कि अगर refresh rate थोड़ा सा 90 Hz का हो जाता तो मज़ा आ जाती लेकिन यहाँ पर आपको PLS LCD पैनल के साथ 60 Hz का refresh rate plus HD plus का resolution देखने को मिला है यह point मुझे लगता है कि थोड़ा सा एक point भी समें उपर होता IPS LCD हो जाता या फिर अगर आपका 90 Hz का refresh rate हो जाता या full HD plus का ही क्यों ना हो जाता तीन में से कोई एक point अगर उपर चला जाता तो यह display मुझे लगता है काफी बहतर माने जाती हला कि PLS LCD और IPS LCD में कोई बहुत बढ़ा अंतर नहीं है next point अगर हम यहाँ पर discuss करते हैं तो वो है इसकी fast charging को लेकर company ने यहाँ पर साफ कह दिया है कि 5000 mAh की बैटरी है लेकिन fast charging का कोई भी support इसमें आपको नहीं दे रखा है नहीं ऐसा कोई charger दिया गया है standard charging को यह phone आपका support करेगा जो अपने आप में बहुत सोचने वाली बात हो जाती है मुझे ऐसा लगता है 5000 mAh की बैटरी को अगर आप standard charging से charge करते हैं तो आपका अच्छा खासा समय गुजर जाएगा जो कि थोड़ा सा आपको सोचना होगा इस phone को लेने से पहले तो यह point आपको इसका थोड़ा सा ध्याम रखना है जब आगर आप इसे खरीदने का mood बना रहे है next point जो आता है वो आता है इसके camera को लेकर camera यहाँ पर वाकी काफी अच्छा है 13 Megapixel का sensor जरूर है लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पर camera quality प्लस इसके colors में कोई भी compromise नहीं किया गया है यानि की camera के मामले में आप इसे थोड़ा सा ले सकते हैं अगर आप ठीक ठाक मतलब average level की photography करना चाहते हैं बहुत अगर high grade इसे सोच के चल ला है vlogging वेगर सोच के चल ला है आज की इस वीडियो में इतना ही चनल को subscribe करिएगा वीडियो इंटरस्टिंग लगी हो कुछ नया सीखने को मिला हो तो हमें like करके share जरूर से कर दीजएगा वहीं दोस्तो इसका एक competitor है जो कि है motorola में ध्यान दीजेगा motorola में है जो कि इसी price range में आता है और लगभग ऐसे ही features लेकर आता है लेकिन इसमें या उसमें कौन बहतर रहता है ये जानने के लिए आपको देखनी होगी एक video comparison की जिसके link आपको description box में देखने को मिल जाएंगे आज की इस वीडियो में इतना ही तब तक लिए नमस्कार दोस्तों जहिन वन्ने मादरों